हेलो एवरीवन, आज है तेरह जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Suzlon Energy के बारे में। साढ़े छः रुपए का शेयर है, आज भी चार परसेंट की गिरावट है, लेकिन एक बड़ी खबर निकल कर आई थी, हालांकि ये थोड़ी सी पुरानी खबर है, लेकिन इस खबर के क्या मायने निकलते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सुजलॉन का क्या फ्यूचर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सुजलॉन का जो शेयर है वो हाल फिलहाल में ट्रेड कर रहा है साढ़े छः रुपये के आसपास, और अगर हम बात करें पिछले एक महीने की तो एक महीने में ये 21 से 22 प्रतिशत तक टूट चुका है। लगातार टूट रहा था, थोड़ा सा बाउंस बैक आया, टेम्पररी बाउंस बैक था, फिर ये टूट गया। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो ये वो लेवल्स थे जब शेयर काफी ऊपर की तरफ था। मैंने कहा था कि मत खरीदना, बल्कि देखो सुजलॉन का शेयर जब भी दस रुपए के ऊपर जाएगा प्रॉफिट बुकिंग के मौके होंगे, खरीदारी के तो कतई मौके नहीं बनेंगे। लेकिन अब जब ये लगातार टूट रहा है और खास करके जब ऐसी खबर आई है कि भैया बड़ी खरीदारी हो रही है पीछे के दरवाजे से यहाँ पर, तो डेफिनेटली बात करना बनता भी है इसको लेकर। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म का ग्राफ देखोगे तो भाई साहब टूटा ही है ये शेयर, 95% तक का पैसा इसने डुबो दिया है। तो पैसा डूबा है यहाँ पर, और डेफिनेटली ये लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी तो कतई नहीं है, क्योंकि जिस स्पेस में कंपनी काम करती है, जिस सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है, उस उस सेक्टर में हैवी कंपटीशन अब आने वाला है। ठीक है, जो हम ग्रीन एनर्जी की बात करते हैं, डेफिनेटली वहां पर बड़े कंपटीशन आपको फ्यूचर में देखने को मिलेंगे। टाटा है, अदानी है, अंबानी भी एंट्री कर ही रहे हैं वहां पर, तो डेफिनेटली काफ़ी बड़ी जगह होगी वहां पर। और ये जो छोटी-छोटी कंपनियां हैं वो बाद में जाके बिकेगी। अब काफ़ी लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि अच्छा बिकेगी तो जो बड़े प्लेयर के हाथ में आएगा वो तो भैया अच्छा फ्यूचर होगा इसका इसके बाद में। तो देखो ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जो भी कंपनी को खरीदता है ना वो डेफिनेटली नहीं चाहता है कि कंपनी उसी प्राइस पे रहे, वो हमेशा उसकी रीलिस्टिंग करवाता है। ये कई बार हमें देखने को मिला है, और अगर कंपनी बर्बाद भी होती है तब तो शेयर होल्डर के हाथ में कुछ भी नहीं बचता है। लेकिन यहाँ पर गेम कुछ और हो रहा है, वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखो तो मिड कैप शेयर है, 6,635 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम दो करोड़ का है बीएसई में और पौने सात करोड़ का है एनएसई में। बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर इसके ट्रेड होते नजर भी आ रहे हैं। लेकिन दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि कंपनी का बहुत सारा जो पैसा है वो डेट के तौर पर जा रहा है और कंपनी लॉस में है। पिछले क्वार्टर में 2500 करोड़ का इन्होंने रेवेन्यू जरूर कमाया, जो अब तक का सबसे हाईएस्ट था, अब तक नहीं मतलब पिछले कुछ क्वार्टर का सबसे हाईएस्ट था, लेकिन फिर भी कंपनी ने 204 करोड़ का लॉस कर दिया। कंपनी लॉस में है, कंपनी के ऊपर कर्जा कई ज़्यादा है, और दिक्कत यह है कि कंपनी अगर दस रुपये कमाती भी है तो कर्जे के तौर पर उनको बारह तेरह रुपये चुकाने पड़ते हैं। तो प्रॉब्लम वही आती है कि वापस कंपनी आती है लॉस में। डेट रिजोल्यूशन कई बार करने की कोशिश कर गई और किया भी, लेकिन फिर भी कोई उतना ज़्यादा फर्क यहाँ पर पड़ा नहीं है।
लेकिन अभी जो थोड़े बहुत चेंजेस हो रहे हैं, हालांकि प्रमोटर की होल्डिंग अगर आप देखो तो वो कम हुई है। मई मार्च में जो 15.85 थी वो घट के 14.92% हुई है, ये मई की है। लेकिन जून में कुछ गेम हो गया और वो गेम था इनसाइडर का। यहाँ पर इनसाइडर है रंजीत सिंह परमार, कंपनी के डेजिग्नेटेड पर्सन है, उनकी तरफ से खरीदारी की गई 24 जून को और वो खरीदारी थी 10 लाख शेयर्स की। एक और कंपनी के डेजिग्नेटेड पर्सन है, 9 जून को उनकी तरफ से भी खरीदारी करी गई, लेकिन 2,40,000 शेयर थे ये। एक और कंपनी के जो डेजिग्नेटेड पर्सन है बलराज सिंह परमार, और आई थिंक ये सब फैमिली वाले ही लग रहे हैं, सभी सभी के सभी, उनकी तरफ से भी 4,40,000 शेयर्स खरीदे गए थे। और यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करें तो खबर भी कुछ इस तरीके से कहती है कि Ranjit Singh Parmar just bought 63% more share in Suzlon limited. यहाँ पर कितने रुपए के शेयर खरीदे तो 7.4 मिलियन रुपीस के उन्होंने शेयर खरीदे, और किस प्राइस पे तो 7.38 रुपीस पर शेयर पर। डेफिनेटली उससे तो नीचे ही है, लेकिन फिर भी कह सकते हैं कि ये कोई बड़ी बाई नहीं है, ठीक है, उन कोई बहुत बड़ी बाई नहीं है ये, लेकिन it actually boosted their share holding to 63%, लेकिन उनकी 63% की शेयर होल्डिंग हो चुकी है बूस्ट कर करके इस तरीके से। तो डेफिनेटली बहुत बड़ी कीमत के शेयर्स इनकी तरफ से इंडिविजुअली यहाँ पर खरीदे गए हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करने जाए सुजलॉन के बारे में तो 23% लोग according to money control user कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदारी करो। यहाँ पर कंपनी के रेवेन्यू में बहुत बड़ा जंप था, ये 3,300 करोड़ के रेवेन्यू 6,600 करोड़ पर पहुंच चुके, डबल हो चुके हैं ऑलमोस्ट 2021 और 22 को अगर हम कंपेयर करें तो। और प्रॉफिट की जहां तक बात है, कंपनी लॉस में है, 166 करोड़ का लॉस इन्होंने दिखाया है, और पिछले क्वार्टर में तो भैया 200 करोड़ से भी ज़्यादा का लॉस दिखा दिया था इसने। लेकिन एक्सपेक्ट हम करेंगे कि भैया फ्यूचर में कंपनी प्रॉफिट में आ जाए, लेकिन चैलेंजेस बहुत ज़्यादा है इस कंपनी के सामने और फ्यूचर में कंपटीशन भी जो है वो बढ़ने वाली है। अ, अगर हम बात करने जाए तो डेफिनेटली टरबाइन बनाने का, विंड टरबाइन की बात करें, विंड और कई सारी चीज़ें हैं जो ये कंपनी बनाती है, ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस करने की ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर खरीदारी करने का सही मौका है, कहना है टिकर टैप का, कोई भी रेड फ्लैग नज़र नहीं आ रहा है। होल्डिंग की अगर हम बात करने जाए तो 14.92, हालांकि ये मई की होल्डिंग है, जून में बड़ी खरीदारी इनके द्वारा देखने को मिली, तो देखना रहेगा कि भैया क्या चेंजेस हुए हैं। लेकिन अगर आप देखने की कोशिश करें तो अदर पार्टीज 35.35% की होल्डिंग लेकर बैठी हुई है और रिटेल वालों के पास 26% की होल्डिंग है। अब उन्होंने क्या किया, रिटेल वालों ने 28% की होल्डिंग थी वो घट के उनकी हो चुकी है 26। और अदर डोमेस्टिक ने बहुत बड़ी खरीदारी करी, 11.65% की होल्डिंग बढ़ के हुई 16.32%। तो भैया कुछ तो चल रहा है जो इतना बड़ा खरीदारी डोमेस्टिक वालों की तरफ से भी हो रही है, हालांकि मई में हुई थी उनकी तरफ से। और अभी अगर हम देखें तो इंडिविजुअली इनसाइडर्स के द्वारा खरीदारी देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली अगर हम बात करने भी जाए तो शेयर अगर आप देखेंगे तो इस क्वार्टर में पिछले 3 महीनों में डेफिनेटली खरीदारी ज़्यादा हुई ज़रूर है, लेकिन उससे पहले के क्वार्टर्स अगर आप देखोगे तो बिकवाली ज़्यादा थी। ठीक है, जैसे कि 9 से 12 महीने का अगर हम टाइम देखें तो बहुत सारे शेयर सिर्फ बेचे गए। शेयर सोल्ड की अगर हम बात करें तो 4.5 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स बेचे गए, जबकि 6 से 9 महीने की बात करें तो 6 से 9 महीने में अगर आप देखें तो 11,70,000 शेयर्स बेचे गए। उससे पहले की अगर हम बात करें, 3 से 6 महीने की बात करें तो 15 लाख के आसपास शेयर बेचे गए। पिछले 3 महीने में अगर आप देखो तो सिर्फ 1 लाख ही शेयर बेचे गए हैं, लेकिन उसके सामने 16,80,000 शेयर खरीदे गए हैं। तो ये बहुत बड़ा चेंजेस देखने को मिला है। अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि क्या यहाँ से सिचुएशन चेंज होगी या नहीं। तो Suzlon Energy कंपनी देखो कोई अफलातून कंपनी तो नहीं है, लेकिन हाँ बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों से घिरी हुई ये कंपनी है। और कंपनी में जहाँ तक खरीदारी की मैं बात करूंगा तो जो खरीदारी का लेवल है वो मुझे, मुझे लगता है कि 5 रुपए के आसपास अगर शेयर होगा तो खरीदारी के मौके बनेंगे, उससे महंगा खरीदारी के मौके नहीं बनते नजर आ रहे हैं अभी के लिए। और डेफिनेटली देखो यार, इन जिन लोगों ने रिस्क लिया है खरीदारी करने को लेकर, अब हो सकता है कि कल को तेज़ी आए और ये एग्जिट भी कर ले और हमें पता भी ना चले। कई बार देखने को ये मिलता है। तो यही मैं कहूँगा आपसे कि अगर आप बाइंग करने की सोच भी रहे तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कभी भी मत करिएगा, और खास करके इस प्राइस पर तो नहीं, लेकिन 5 रुपए के आसपास मिले तो हल्का फुल्का निवेश अगर करना चाहो तो वहां पर कर सकते हो, उससे महंगा नहीं। और कंपनी दिक्कत में है, कंपनी डेट रिस्ट्रक्चर कर रही है दोबारा अपना, अगर चीज़ें बेहतर होती है तो ही ग्रोथ नज़र आएगा, अगर चीज़ें बेहतर नहीं हो पाई तो ये बर्बाद भी हो सकती है। तो उस रिस्क को याद ज़रूर रखिएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.